तो दोस्तों नमस्कार, मैं अभिषेक आनंद। दोस्तों आज का जो वीडियो है उसका मेन सब्जेक्ट है कि जो इंडिया में 59 Chinese apps ban हुए हैं, इससे रिलेटेड मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। मुझे आपके बहुत सारे कमेंट्स मिले हैं और लोग पूछ रहे हैं कि ये जो ऐप्स जो बैन हो गए हैं तो वो हम यूज कर पाएंगे या नहीं। अभी तक तो वो गूगल प्ले स्टोर में दिख रहा है, आगे क्या होगा। तो इससे रिलेटेड जो है बहुत सारे आपने कमेंट्स भी किया है और मुझसे पूछा है। तो चूँकि बैन हुआ है तो इससे रिलेटेड मैं कुछ इन्फॉर्मेशन जो है आपको इस वीडियो में देना चाहता हूँ और यह बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके लिए होगा अगर आप इन chinese apps जिनको ban किया गया है यूज कर रहे हो। ठीक है, अभी हमारे इंडियन गवर्नमेंट ने जो है fifty nine, 59 Chinese apps को ban कर दिया है। ठीक है, तो आपका question आ रहा है कि क्या ये ऐप्स अब हमारे स्मार्टफोन में अब चल नहीं पाएंगे। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अभी के लिए यह बंद नहीं होंगे। और जो आप मैं बताना चाहूँगा कि ऐप के बैन होने में और ब्लॉक होना जो होता है, बैन होना और ब्लॉक होना दो अलग-अलग चीज़ें होती हैं, जिससे पहले आपको समझना होगा। ठीक है, आपको पता है कि इससे पहले भी इंडिया में, भारत के में जो है आपका बहुत सारे चाइनीज़ ऐप पहले भी जो है बैन किया जा चुका है। ठीक है, तो कोई नया चीज़ ये नहीं है। तो का question से आया है कि अभी तक जो ये ऐप्स है जिनको बैन किया गया है अभी तक गूगल प्ले स्टोर में क्यों दिख रहा है, ये आपके कुछ question आए हैं। मैंने खुद भी देखा है कि अभी बहुत सारे ऐप्स जो है दिख रहे हैं, लेकिन एक एप्लीकेशन है टिकटॉक एप्लीकेशन, वो नहीं दिख रहा है। ठीक है, तो वो चीज़ है और बहुत सारे एप्लीकेशन दिख रहे हैं, तो मैं इसके बारे में थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगा। अभी देखिए, एप्लीकेशन अगर आपके मोबाइल फ़ोन में पहले से डाउनलोडेड है, इंस्टॉल है, तो वहाँ पर वो काम करते रहेगा, अभी वो बंद नहीं होगा। इससे पहले जो है गवर्नमेंट जो होती है कंपनियों से जो जो है खुद रिक्वेस्ट करती है। ठीक है, और जब रिक्वेस्ट जो है करने के बाद जो है कंपनियां कुछ समय लेती है इसको बंद करने के लिए, उसके बाद ही पूरी तरह से ये बंद हो पाती है। जनरली जो है इंडियन गवर्नमेंट जो है गूगल से और एप्पल से जो है उनको जो है रिक्वेस्ट भेजती है कि आप जो है इन ऐप्स को जो है अपने जो प्ले स्टोर्स है, ठीक है, वहाँ से इसको जो है वहाँ से इसको रिमूव कर दीजिए। तो फिर जो है गूगल को और एप्पल को भी इसको हटाने में थोड़ा समय लगता है। ऐसा नहीं है कि तुरंत आदेश गया और तुरंत वो रिमूव हो जाता है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। समय लगता है उसको प्रोसेस करने में, तो प्लेटफॉर्म से हटने में थोड़ा सा आपको इसमें समय लग सकता है। एक बहुत बड़ा सवाल ये भी है कि पूछा जा रहा है कि कंटेंट को लेकर पूछा जा रहा है। जैसे कि भारत में जो है बहुत सारे टिकटॉक यूजर्स हैं, ठीक है, ऐसे में जो टिकटॉक वीडियोस उन्होंने पहले से बना रखा है उन वो वीडियोस कहाँ जाएंगे, ठीक है। और बहुत सारे जो यूजर्स हैं टिकटॉक पर जो कंटेंट बनाते हैं उसके माध्यम से भी बहुत सारा जो है पैसा कमाते हैं, तो उन यूजर्स का डेटा जो है आपका कहाँ पर रखा जाएगा, ये भी मेन आपका एक question उभर के यहाँ पर आ रहा है। सबसे पहले एक चीज़ आप समझ लीजिए कि अगर आपने अपने मोबाइल में पहले से कोई एप्लीकेशंस इंस्टॉल कर रखा है जो कि बैन है, वो तो आपका काम करता रहेगा, लेकिन जो है उसको गूगल प्ले स्टोर से जब वो हट जाएगा, एप्पल के प्ले स्टोर से हट जाएगा, ठीक है, उसके बाद उसको कोई नया आदमी जो है वहाँ पर यूज नहीं कर पाएगा। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जब कोई एप्लीकेशन जो है बैन हो जाता है तो बहुत सारे ऐसे एक एप्लीकेशन होते हैं, शेयर करने वाले एप्लीकेशन होते हैं। मान लीजिए कि मेरे पास टिकटॉक नहीं है, एग्जाम्पल के तौर पर किसी और के एप्लीकेशन में मोबाइल फ़ोन में पहले से टिकटॉक है, तो एक एप्लीकेशन होता है शेयर करने वाला, जैसे कि आपका शेयर it हो गया, ठीक है, उसके माध्यम से भी लोग जो है उसको शेयर कर देते हैं, तो वो भी माध्यम से लोग एक दूसरे से शेयर उसको कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ इंपॉर्टेंट है कि आपको नया कुछ अपडेट मिल नहीं मिल पाएगा। अभी क्या था कि आपको कुछ नया अपडेट आता था तो गूगल प्ले स्टोर में इसको आ, आप अपडेट कर लेते थे, तो वो चीज़ आपका वहाँ पर नहीं हो पाता है। एक question और भी आ रहा था कि क्या जो ऐप्स हमारे मोबाइल में पहले से इंस्टॉल है, ठीक है, और वो बैन हो चुका है, तो क्या हम उसको यूज करते रहेंगे या फिर उसको भी सरकार जो है बैन कर सकती है? तो बिल्कुल बैन किया जा सकता है। अगर पूरी तरह से बैन किया जाए सरकार के द्वारा तो वो भी बैन किया जा सकता है। सरकार के पास सारा चीज़ रहता है, वो चाहे तो आपका आईपी एड्रेस ट्रैक कर कर भी जो है आपके ऐप को जो है बंद कर सकती है। मतलब पहले से भी लोग अगर उसको ज्वाइन मतलब कि इंस्टॉल करके अपने मोबाइल में रखे हुए हैं, गूगल प्ले स्टोर में नहीं चल रहा है, तो भी अगर सरकार चाहे तो उसको आप बैन कर सकती है आईपी एड्रेस के को ट्रैक करके। उनके लिए बहुत मुश्किल बात ये चीज़ नहीं है करना, ठीक है। लेकिन मेन चीज़ मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि हम लोग टिकटॉक यूज करते हैं, मैं तो बहुत कम ही करता हूँ, ज़्यादा नहीं करता हूँ, लेकिन जनरली लोग टिकटॉक यूज करते हैं, क्यों करते हैं? उसमें बहुत सारे एंटरटेनमेंट वीडियोज़ रहते हैं, बहुत तरह के वीडियो रहते हैं, न्यूज, मोटिवेशनल, सब तरह के वीडियोज़ रहते हैं। तो मेन पर्पस तो यही होता है कि हमारे साथ नए नए लोग जुड़े, ठीक है। तो अगर उसको गूगल प्ले स्टोर से हटा दिया गया है तो फिर उसका फिर पर्पस ही ख़त्म हो जाता है। आप अपने मोबाइल में अगर इंस्टॉल करके रखे हो, कोई नया यूजर आपसे नहीं जुड़ रहा है, तो उसका क्या आपको बेनिफिट है? तो उस बैन का जो है जो है उसका यही प्रभाव पड़ेगा कि आपको नए यूजर्स, जो आपको नए फॉलोअर्स जो है वहाँ पर नहीं मिल पाते हैं, ठीक है। तो फिर तो जो भी आप ट्रिक लगा लो, किसी भी तरह का ट्रिक लगा लो, चला लो, उससे क्या फ़ायदा होने वाला है, ठीक है। एक मेरा question आपसे ये है कि आप कमेंट करके बताइएगा कि जो एप्लीकेशंस को गवर्नमेंट ने बैन कर दिया है 59 चाइनीज़ एप्लीकेशंस को, तो इसके बारे में आप क्या सोचते हो, आपका क्या ख्याल है? जो भी आपका ख्याल हो आप प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि यह जो सरकार का डिसीजन लिया गया है वो जो है आप उसके बारे में क्या सोचते हो। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने कुछ इंपॉर्टेंट question का आपको जवाब यहाँ पर दे दिया है, जो कि chinese apps ये 59 जो बैन हुए हैं उससे रिलेटेड कमेंट्स मुझे मिले, तो आपको मैंने बहुत सारा जवाब यहाँ पर दिया और आपके मन में जो डाउट और question था मुझे लगता है कि उसमें बहुत question का जवाब आपको यहाँ पर मिल गया होगा। यहाँ आई बटन में और भी रिलेटेड वीडियोस का लिंक मैं दूंगा, आप उसको वॉच कीजिएगा, उससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ठीक है, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिए। कोई question हो, डाउट हो, एडवाइस हो, कमेंट कीजिए। किसी नए टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो भी कमेंट कीजिए और मेरे टेलीग्राम ग्रुप में आप ज्वाइन कर सकते हो दोस्तों। सारा लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप उसको फॉलो करें। अगर आप मुझसे फ़ोन पर बात करना चाह रहे हो तो एप्लीकेशन है call me for application, Google Play Store या फिर ऐप स्टोर से इंस्टॉल करके डायरेक्ट इस एप्लीकेशन के मदद से आप मुझसे बात कर सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए ताकि इस तरह के जब भी मैं वीडियो बनाऊं आपके लिए आप उसको पूरा वॉच कर सकें, आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और उसको वॉच करके जल्द से जल्द आपको पूरा नॉलेज मिल सके। एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि आप जब भी वीडियो वॉच करते हैं तो अपना बहुमूल्य जो है कमेंट किया कीजिए, मैं पढ़ता हूँ, बहुत मोटिवेशन मिलता है, हिम्मत मिलता है ताकि मैं आपके लिए और भी अच्छे अच्छे कंटेंट, अच्छे अच्छे वीडियोस बना पाऊँ। तो बहुत सारे लोग इग्नोर कर देते हैं, उस चीज़ को इग्नोर ना करें। अगर इतना समय दिया है तो एक कमेंट प्यारा सा ज़रूर कर दीजिए ताकि उससे मोटिवेशन मिले, इससे हमें और वीडियो बनाने में हेल्प मिलेगा। ठीक है, वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें और अपना प्यारा कमेंट, बहुमूल्य कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।